हेलो ट्रेडर्स, आज हम लोग rsi के ऊपर डिस्कशन करेंगे। आज तक हमने कभी भी पब्लिकली ऐसे rsi या फिर बॉलिंजर बैंड वगैरह किसी भी इंडिकेटर को इंट्रोड्यूस नहीं किया आप लोगों के सामने। इसका यूज़ किया जाता है। शुरुआत में जब हम लोग अपनी ट्रेडिंग की प्रैक्टिस कर रहे थे, जब हम लोग पढ़ रहे थे, सीख रहे थे, कई सारे इंडिकेटर्स जिसकी हम लोगों ने काफ़ी काफ़ी दिन तक प्रैक्टिस की, जैसे आपके मूविंग एवरेज हो गया, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज हो गया, एटीआर हो गया, बॉलिंजर बैंड रिलेटिव स्ट्रेंथ है, इचिमोकू है, फिबोनाची है, इन सब का, अब जैसे rsi है, इन सब की प्रैक्टिस हम लोगों ने की। फ़र्क ये होता है कि जब हम किसी भी इंडिकेटर का यूज़ कर रहे हैं और उसमें हम टाइम फ्रेम चेंज करके जितना ही लोअर टाइम फ्रेम पर चलते चले जाएंगे तो वो इंडिकेटर उतना ही कम हमारे लिए काम करता है। आपने कभी ये नहीं देखा होगा कि जो हम इंट्राडे ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं उसमें किसी भी तरह का कोई इंडिकेटर यूज़ करते हैं, क्योंकि हमें मालूम है अगर हम इंडिकेटर लगाने जाएंगे इंट्राडे ट्रेडिंग में तो वो फेल हो जाएगा। हम इंडिकेटर के सहारे या इंडिकेटर के ऊपर डिपेंड होकर के इंट्राडे ट्रेड तो एग्जीक्यूट नहीं ही कर सकते जितना हमें मालूम है। हो सकता है हम गलत भी हो सकते हैं, लेकिन अभी तक हमारा जो एक्सपीरियंस रहा है इंडिकेटर के साथ ट्रेड एग्जीक्यूट करने का बहुत ख़राब है। इंडिकेटर तो काफ़ी साल पहले ही हमारा छूट चुका है, इंडिकेटर से हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते। फ्राइडे को भी हमने कोई ट्रेड, फ्राइडे को तो ज़ीरो प्रॉफिट ज़ीरो लॉस में निकले। थर्सडे को हमने एक ट्रेड अपने एग्जीक्यूट किया था, करीब बारह या तेरह हज़ार रुपये का प्रॉफिट चला, तो उसमें दस हज़ार रुपये का हमने प्रॉफिट बुक किया। ये जितना भी प्रॉफिट चलना, कम प्रॉफिट ज़्यादा प्रॉफिट, ये सब कुछ अगर हम किसी इंडिकेटर के भरोसे करेंगे ना तो हो सकता है कि फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर पाएंगे। अब इसका मतलब ये नहीं है कि all indicators are useless. Indicators बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा काम करते हैं, लेकिन उसका यूज़ कैसे किया जाएगा। अब आप ये एक चीज़ मान लीजिए, जैसे हमारे पास ये rsi लगा हुआ है। rsi को जो सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया गया 1978 में जे वाइल्डर ने अपनी एक बुक में पब्लिश किया। अब आप ये समझिए कि 1978, 1978 ये एक वो दौर था जहाँ पर डिजिटलाइजेशन इतना नहीं था, ना तो इतने टेक्निक्स थे, इंटरनेट इतना नहीं था। उस वक्त के अकॉर्डिंग उन्होंने कुछ 14 डेज़ का अपना एवरेज निकाला, उसे rsi को कैलकुलेट करने लग गया। ट्रेडिंग भी शायद इतनी नहीं होती थी जितनी आजकल पॉपुलर है। उस वक्त जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर था इन्वेस्टमेंट, लोग पैसा लगा करके छोड़ देते थे। अब जे वाइल्डर ने 1978 में इस इंडिकेटर को बनाया और आजकल जो आम पब्लिक है वो मालूम है क्या करती है, वो rsi हो गया, चाहे rsi के अकॉर्डिंग ही कोई दूसरा भी इंडिकेटर हो गया, उसको बस पाँच मिनट में लगा लिया और ट्रेड एग्जीक्यूट करने बैठ गए। हमें मालूम है कि 90% प्लस ट्रेडर लॉस करता है जो वो अगर इंट्राडे ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहा है इंडिकेटर्स के सहारे। इन इंडिकेटर्स को जो आज हम आपको इंट्रोड्यूस करने वाले हैं, इसका यूज़ हम लोग इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए नहीं करने वाले हैं। हम इसका यूज़ करेंगे लॉन्ग टर्म के लिए। इन्वेस्टमेंट अगर करना होगा या फिर स्विंग ट्रेड एग्जीक्यूट करना होगा, उसमें देखिएगा ये इंडिकेटर्स कितना परफेक्ट काम करते हैं। लास्ट वीडियो जो हमने अपलोड किया था 200 मूविंग एवरेज का, उसमें भी हमने एक बात आप लोगों को बोली थी, अपना कोई इतना बड़ा इतना पॉपुलर चैनल नहीं है, लेकिन जो भी चीज़ें हम आपको बोल रहे हैं ना, समझा रहे हैं, ये सब ये मान करके चलिए हमारा अपना खुद का एक्सपीरियंस है जो हमने सीखा।
हमें बिल्कुल एकदम से पैसा नहीं चाहिए कि बैंक निफ्टी में हमने बना लिया, फलाने ऑप्शन में बना लिया, धीरे धीरे पैसा है, लेकिन एक वे में वो आता रहे। ऐसा नहीं है आज तो हमने पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट कर लिया और कल तीस हज़ार का लॉस, जहाँ थे उससे एक स्टेप पीछे, फिर हमने चालीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट कर लिया, फिर बीस हज़ार का प्रॉफिट कर लिया, नेक्स्ट डे फिर तीस हज़ार का लॉस। ऐसा काम नहीं चलता है जब तक कि प्रॉपर मनी मैनेजमेंट नहीं होगा, जब तक सिस्टम नहीं होगा। बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं करते बातों को। लास्ट वीडियो में हमने जो बताया था कि अगर हम किसी से बोलते हैं कि आप इन्वेस्टमेंट करिए, स्विंग ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिए, तो सिर्फ दो लाइन्स का आंसर आता है, रिप्लाई आता है ज़्यादातर। वो ये होगा कि हमारे पास इतना पैसा नहीं है, दूसरा हमारे पास इतना टाइम नहीं है। कुछ ऐसा बताइए कि intraday trading से हम मोटा पैसा बना सके। intraday trading से पैसा बनता है, उसकी अपनी अलग ट्रेनिंग होगी, उसका अपना एक अलग एक्सपीरियंस होगा, एक स्टेप पर पहुंच करके आप intraday trading से पैसा बनाओगे। लेकिन इन्वेस्टमेंट ऐसा है कि यहाँ से आप एक रेगुलर इनकम निकाल सकते हो। हालांकि इन्वेस्टमेंट ज़्यादा चाहिए और रिटर्न कम आएगा। यही चीज़ जब हम intraday trading में देख रहे हैं तो वहाँ पर इन्वेस्टमेंट कम है, रिटर्न ज़्यादा है, लेकिन वो उतना ही ज़्यादा एक तरह से बोल सकते हैं हार्ड वर्किंग है। पहले आपको उसे सीखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। कितने ही वीडियो हम अपलोड करते हैं intraday trading में, देखिए उसमें कितनी डीप एनालिसिस होती है, किस तरह से एक कैंडल से कैंडल्स हम लोग रिलेट करते हैं एक दूसरे, तो उसके बाद में पढ़ते हैं। अब इन्वेस्टमेंट में क्या बहुत ज़्यादा आपको इसके अंदर अपना दिमाग नहीं लगाना है, हज़ार पाँच सौ या फिर आप कहो कि अब इसमें यह नहीं कि आपके पास दो लाख या चार लाख रुपए हुई, नहीं है उतना पैसा, हमारे पास दस हज़ार है, हम दस हज़ार को दस जगह डिवाइड करके एक एक हज़ार रुपये हम इन्वेस्ट कर देंगे। नहीं हम ले रहे अरबिंदो फार्मा में सौ स्टॉक, हम दो स्टॉक ले लेंगे, लेकिन उन दो स्टॉक से जो एक्सपीरियंस और जो कॉन्फिडेंस आपका बिल्ड होगा ना, फ्यूचर में चल के जिस एक हज़ार रुपये से आपने सौ रुपये बनाए ना, यहीं पर आप फिर दस हज़ार रुपये लगा दोगे, क्योंकि इतना कॉन्फिडेंस और एक्सपीरियंस आपके अंदर आ चुका है। मैटर नहीं करता कि आपने एक स्टॉक में एक हज़ार रुपये लगाया, मैटर ये करेगा कि एक हज़ार रुपये इन्वेस्ट करके आपने उसमें से रिटर्न कितना जनरेट किया। सबसे पहले एक चीज़ तो अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए आपको, बहुत ज़्यादा पैसा नहीं चाहिए इन्वेस्टमेंट के लिए, कम पैसा है कम ही निकालो, रिटर्न नहीं मिलेगा लेकिन एक्सपीरियंस मिलेगा, बड़ा रिटर्न आपको नहीं मिलेगा लेकिन कॉन्फिडेंस मिलेगा। फ्यूचर में इन्वेस्टमेंट जब करने के लिए आपके पास पैसा होगा ना, तो उस वक्त आपको मालूम होगा कि हमें करना क्या है, आपको सोचना नहीं पड़ेगा, किसी से टिप्स नहीं लेनी पड़ेगी। यकीन मानिए ये जो सिस्टम हम आपको आज के दिन बताने वाले हैं, इसको कहीं पर भी नोट करके अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा। इन्वेस्टमेंट करने का इससे सिंपल और इससे सिक्योर, इससे सटीक तरीका हो ही नहीं सकता। चाहे जितना आप बैक टेस्ट करो इसके ऊपर, चाहे जितना एक हम स्टॉक भी आपको बताएंगे, मंडे को स्टॉक ओपन होगा ना, मंडे को आप इसके अंदर जितनी मर्जी उतनी क्वांटिटीज मार देना, मतलब अपने मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग ये आपको बहुत अच्छा रिटर्न दे करके जाएगा। इसमें देखिए सिस्टम क्या, बहुत सिंपल सा सिस्टम है। जैसे यहाँ पर आप देख रहे होगे कि हमने नीचे rsi लगा रखा है। rsi के लिए करना क्या होगा, इंडिकेटर के सेक्शन में जाइए, आप यहाँ पर rsi लिख दीजिए, तो रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स निकल के आ जाएगा ना, आप क्लिक कर देना, वो शो होने लगेगा आपको। अच्छा, इसके अंदर कुछ सेटिंग्स करनी होती हैं, जैसे rsi की सेटिंग्स में आप जाओगे तो स्टाइल में आइए, स्टाइल में RSI based MA इसको ऑफ कर देना है। ये जो येलो लाइन आपको दिख रही है ना, येलो वाली लाइन, इसको ऑफ कर देना है। और दूसरा देखिए RSI middle band, हमने इसको ऑफ कर रखा है, इसको ऑफ कर दीजिए।
अब इसके बाद में इनपुट्स के अंदर, अब इसके बाद में इनपुट्स के अंदर कोई छेड़खानी हमें नहीं करनी, जैसा है सब वैसा चलेगा। स्टाइल में ही आपको क्या करना होगा कि ये जो 80 आप देख रहे हो ना, यहाँ पर आपको 70 मिलेगा, जो अपर बैंड है ये आपको 70 मिलेगा, तो याद रखिए इसको आप 80 कर दीजिएगा। और जो लोअर बैंड है RSI लोअर बैंड, इसको 20 कीजिएगा। इसमें हो सकता है कि आपको 30 मिले, तो 30 में से 10 माइनस, मतलब rsi में जितना मिलेगा आपको डिफ़ॉल्ट से उसमें 10 प्लस कर देंगे और लोअर बैंड में 10 माइनस कर देंगे। तो ये चार सेटिंग है, RSI based M A off, RSI middle band off, 80 और 20, ये याद रखिएगा। ओके, कुछ भी नहीं करना है, है ना। ये आपकी rsi की सेटिंग हो गई। rsi को सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं। देखिए इसके अंदर आप एक काम करो, 40 पर एक लाइन ड्रॉ कर दो। किसी भी स्टॉक के अंदर आपको अगर स्विंग ट्रेड या इन्वेस्टमेंट करनी है ना, तो उसमें ये कंपलसरी है कि rsi उस वक्त 40 के नीचे ही चाहिए। अगर वो rsi 40 के नीचे तो ही हम उसके अंदर एंट्री फाइंड करेंगे। अगर गलती से भी rsi 40 के ऊपर है तो उसका मतलब ये होगा कि इन्वेस्टमेंट के लिए अभी हम लोग इसके अंदर अपना ट्रेड इनिशिएट नहीं कर सकते। अगर गलती से भी rsi आपकी 40 के ऊपर है तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर अभी आप इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते। rsi का 40 के नीचे होना ज़रूरी है, यही चीज़ हम बोल रहे थे ना। आप बड़े टाइम फ्रेम पर आओ और किसी भी इंडिकेटर को कब बनाया गया है उसके टाइम के अकॉर्डिंग और उसका एक जो यूज़ होता है करने का वो यूज़ मालूम होना चाहिए। अब आप इसी rsi का यूज़ लोअर टाइम फ्रेम पर करने लग जाओ इंटर ट्रेड के लिए, आप फंस जाओगे, आपका स्टॉप लॉस ही हिट होगा। तो ये मत करना आप इसके अंदर कि टाइम फ्रेम कम करके क्या सर हम इसको और बढ़ा सकते हैं, मतलब टाइम फ्रेम कर, कर, कम करके क्या हम इंटर ट्रेड कर सकते हैं? नहीं कर सकते। intraday trading के लिए तो किसी भी इंडिकेटर का यूज़ जितना हो सके ना इंडिकेटर से बचो, प्राइस एक्शन पर आओ। अब यहाँ पर भी अगर हम आपको इंडिकेटर्स बता रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि जब हम अपने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करेंगे या फिर हम इन्वेस्ट करना चाहेंगे तो वहाँ पर प्राइस एक्शन देखेंगे नहीं, वो हमारा अपना एक्सपीरियंस है। हो सकता है ऐसा भी हो सकता है कि rsi 40 के नीचे हम फिर भी ट्रेड एग्जीक्यूट ना करें, ये अपना प्राइस एक्शन है, हमें नहीं समझ में आ रहा है, ट्रेड नहीं कर सकते। लेकिन जो रूल होगा इसका अगर आपको करना है तो rsi का 40 के नीचे होना ज़रूरी है, यही आपका ग्रीन सिग्नल होता है पहली। अब आते हैं मूविंग एवरेज में। सो मूविंग एवरेज आपको मालूम ही है, एम ए पर आ जाओगे आप। यहाँ पर इनपुट्स के अंदर आपको बहुत ज़्यादा 14 शायद बाय डिफ़ॉल्ट आपको मिलती है, 14, तो 14 को जस्ट करके हमें कर देना है इसे 200। दो सेटिंग्स हमने की, सबसे पहली मूविंग एवरेज को हमने 200 की लगा ली है, सिंपल मूविंग एवरेज रखिए, और इसके बाद में rsi के अंदर हमने अपनी कुछ एक सेटिंग्स कर ली है, उसमें हमें मालूम है कि 40 के नीचे अगर कोई स्टॉक है तो मतलब हम उसके अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ये rsi की सेटिंग हो गई। और जो 200 का सिस्टम है, 200 का यूज़ हमें कैसे करना है, वो स्टॉक जो कि 200 मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा होगा हम उसी के अंदर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करें। 200 मूविंग एवरेज के नीचे स्टॉक हो, ये नहीं है कि वो स्टॉक ऊपर हो। ऐसे भी अपने पास सिस्टम्स हैं कि प्राइस जब 200 मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा होता है तो उसके अंदर हम किस तरह से ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, ये भी है। लेकिन एक ये भी तरीका है कि 200 मूविंग एवरेज के नीचे अगर कोई स्टॉक है तो हम ये मान करके चलते हैं कि वो स्टॉक सस्ता है, वो वीक है। हम अगर उस स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो चांसेस आर वेरी हाई कि वो स्टॉक हमें अप साइड का मूव दिखा देगा। इसलिए हम 200 मूविंग एवरेज के नीचे का ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं ज़्यादातर, और ये बहुत अच्छा काम करता है। अब जैसे अरविंदो फार्मा है, अभी मैं आपसे बोल रहे थे ना कि एक स्टॉक हम आपको बताएंगे, अरविंदो फार्मा में आपकी जितनी पॉकेट आपको अलाउ करती है, दो, चार, दस, पाँच, बीस, सौ, दो सौ, जितनी क्वांटिटीज आप लेकर डाल सकते हो ना, अरविंदो फार्मा में लेकर के डाल दो, ये आपको अच्छा रिटर्न दे करके जाएगा। इवन ये तो मान करके चलो ही कि दस परसेंट का रिटर्न आपको मिलेगा। ये तो हमने बहुत बोल दिया कि यहाँ पर आपको 520, 525 का भी मान के चलो, यहाँ तक आपको टारगेट मिल जाएगा। बहुत इत्मीनान से इस स्टॉक को लेकर खुद की भी अपनी एनालिसिस कर लीजिएगा। जब सेटिस्फाई हो आप तो इसके अंदर आप अपना पैसा डाल दो। अरविंदो फार्मा बहुत अच्छा, क्योंकि सेटअप अच्छा बन रहा है, है ना। इसके बाद में कोई भी आप स्टॉक देखिए, आई होप कि सिस्टम समझ में आ गया होगा। अब देखिए कोई भी एक अगर हम स्टॉक ले लें, इथेरियम, इथेरियम तो नहीं ले सकते, जैसे रिलायंस है। अब रिलायंस के अंदर सारी मार्किंग्स हम डिलीट कर देते हैं। प्राइस अभी तो 200 के ऊपर है, लेकिन जब ये 200 के नीचे था यहाँ पर, तो क्या rsi हमारा 40 के नीचे था या ऊपर था? तो हम लोग एक काम करते हैं, 40 की एक मार्किंग हम लगा लेंगे। यहाँ पर rsi भी हमारा 40 के नीचे है और प्राइस भी हमारा 200 मूविंग एवरेज के नीचे है। यहाँ पर बस एक काम ये कर लीजिएगा कि कोई भी एक बुलिश स्ट्रक्चर फाइंड कर लीजिएगा। बुलिश स्ट्रक्चर हम बोल रहे हैं, आप जब देखोगे इंटरनेट पर तो आपको देखने को मिल जाएंगे। बुलिश इंगल्फिंग है, ट्वीजर बॉटम हो गया, हैमर हो गया, ड्रैगन फ्लाई डोजी हो गया, इन्वर्टेड हैमर हो गया, मॉर्निंग स्टार है, सोल्जर्स हैं, बहुत सारी बहुत अच्छी अच्छी बुलिश कैंडलस्टिक्स होती हैं ये। आप इन कैंडलस्टिक्स का यूज़, जिस हम प्राइस एक्शन की बात कर रहे थे ना, उस प्राइस एक्शन को आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा। लेकिन जो मेन सेटअप है 200 के नीचे और rsi आपको 40 के ऊपर। अब यहाँ पर देखिए प्राइस आपको 40 के ऊपर चला गया, तो हम लोग यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। जब प्राइस हमारा 40 के नीचे होगा, rsi हमारा जब 40 के नीचे है, मतलब कि ये वो एरिया है जहाँ से हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर क्या देख सकते हैं, एक तो देखिए इंगल्फिंग फॉर्म हुई है, दूसरा अगर यहाँ पर कोई मदर कैंडल फॉर्म हुई होती तो उसको हम ले लेते। एक बार अपना ट्रेड हम इस जगह पर एग्जीक्यूट करेंगे, मतलब rsi देखिए हमारा 40 के नीचे है यहाँ पर, तो इस जगह पर हमें अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना है और टारगेट वही आपको सिंपली या तो 10% रखोगे या फिर 200 मूविंग एवरेज। आपको लगता है कि 200 मूविंग एवरेज के पास से जाकर के प्राइस रिफ्लेक्ट कर सकता है नीचे की तरफ, तो आप यहाँ से निकल जाओगे। अदरवाइज 10% का टारगेट हम लोग ले करके चलते हैं कि 10% हमें मिलेगा, हम यहाँ से लेकर के चुपचाप बाहर निकल जाएंगे। तो इस तरह से कोई भी ट्रेड आप उठा लीजिए, जैसे कि अडानी है। अब rsi भी देखिए हमारा 40 के नीचे है और यहाँ पर प्राइस भी हमारा 200 मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है। इसके अंदर कोई भी एक बुलिश सिग्नल आप फाइंड करो, लेकिन time frame day time frame ही रखना, तभी मज़ा आएगा। इस जगह पर आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, फर्स्ट टारगेट जो हमारा होगा वो होगा 200 मूविंग एवरेज, फर्स्ट टारगेट। और मैक्सिमम हम लोग लेकर के जाएंगे जो 10% का अपना रूल है कि 10% लेकर के बाहर निकल जाएंगे। हाँ, आपके एनालिसिस के अकॉर्डिंग अगर लग रहा है कि नहीं प्राइस हमारा 20% चल सकता है या 30% का हमें मूव दे सकता है स्टॉक वैल्यू के अकॉर्डिंग, तो फिर हम उसको आगे की तरफ होल्ड करेंगे, अदरवाइज छोड़ देंगे उसको, अदरवाइज 10% पर हम निकाल देंगे। इस तरह से इस सिस्टम का यूज़ आपको करना है। किसी भी सिस्टम के ऊपर आप बैक टेस्ट करो, कोई अगर प्रॉब्लम होती है, कुछ क्वेश्चन आता है, कुछ डाउट आता है तो कमेंट बॉक्स में लिख देना। अब जैसे ये हिंडाल्को है, हिंडाल्को देखिए क्या कर रहा है, 40 पर हम लोग अपनी एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, 14 का एरिया है, प्राइस हमारा 200 मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है, मतलब कि यहाँ पर हमें अपने एंट्री के सिग्नल्स फाइंड करने हैं। तो जिस भी तरह से हो, जैसे कि यहाँ पर हम देख सकते हैं ये एक वो पॉइंट है जहाँ से हम लोग ट्रेड कर सकते हैं अपना। यहाँ से फिर हमें चाहिए हमारा या तो 10% या फिर 200 मूविंग एवरेज, यहाँ तक के टारगेट हम दे सकते हैं। इसके बाद में स्टॉक अगर आपको लग रहा है कि नहीं 200 को क्रॉस करके प्राइस और ऊपर की तरफ जा सकता है, तो फिर वहाँ के लिए हम लोग वेट करेंगे। 10% इनफ है, लेकर के हम लोग चुपचाप बाहर निकल जाते हैं।
समझ रहे हो ना?
हम सिर्फ ये चाहते हैं कि अगर आप मार्केट में बने हुए हो तो आपको मार्केट से गंदा एक्सपीरियंस ही ना मिले, सिर्फ और सिर्फ यहाँ से कुछ अच्छा एक्सपीरियंस भी आपको मिले। ट्रेडिंग से रिलेटेड तो हम बताते ही रहते हैं, हर बार हम आपसे कहते हैं जितना आप इंडिकेटर के पीछे भागोगे उतना ही ट्रेडिंग आपसे दूर भागेगी। तो ये बिल्कुल भी सही बात नहीं है आपके लिए। आप ऑप्शन में जा रहे हो, लॉस कर रहे हो, आप किसी भी सेगमेंट को ट्रेड कर रहे हो, आप लॉस कर रहे हो, रीज़न क्या है उसका? एक सही प्रोसेस ना होना, इंडिकेटर्स के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट करना, प्राइस एक्शन से भी करें तो उसमें एक सही लेवल ना हो पाना प्राइस एक्शन का, तो वो सारी चीज़ें चलती रहेंगी। लेकिन अगर आपके पास 1 लाख रुपए है, अगर 1 लाख है तो कोशिश करो 1 लाख में से जितना भी हो सकता है माइनस करके उतना पैसा आप इन्वेस्टमेंट में डाल दो, वहाँ से पैसा आता रहेगा आपके ऊपर। कम से कम अनकॉन्शियसली आपको ये महसूस होता रहेगा कि यहाँ से पैसा हमको मिल रहा है, यहाँ से पैसा हमें आ रहा है और ट्रेड हम एग्जीक्यूट कर रहे हैं। तो इस तरह से आप धीरे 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 करके एक मार्केट को लेकर के एक पॉजिटिविटी आपके अंदर बनी रहेगी। हमेशा ये नहीं चलता रहेगा कि मार्केट में जो जा रहा है लॉस ही कर रहा है, जो जा रहा है लॉस ही कर रहा है। आप यकीन मानो इस सिस्टम का आप यूज़ तो करो, एक अच्छा सेटअप फाइंड करो। वेट करना पड़ेगा स्टॉक्स के लिए, क्योंकि स्विंग के लिए हम उन्हीं स्टॉक्स को देख सकते हैं जिनमें सेटअप अच्छा बना हो। अच्छे सेटअप के लिए वेट करना पड़ेगा। हो सकता है थोड़ा सा बड़ा वीडियो हो, लेकिन जितना हो सकता है एक सही चीज़, सही नॉलेज, एक सही वे हम बताने की, समझाने की कोशिश कर रहे हैं आपको। सैकड़ों ट्रेडर्स को हम जानते हैं, जो हमारा अपना प्राइवेट ग्रुप है उसमें 400 के करीब लोग हैं। कुछ ना कुछ बात किसी ना किसी से रोज़ के रोज़ होती रहती है, उनकी सबकी बातचीत हमारा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग ही हम ये सारी बातें आपसे बोल रहे हैं कि कुछ पैसा इन्वेस्टमेंट में डाल करके अब intraday trading की प्रैक्टिस करो, सीखो, समझने की कोशिश करो। Thanks, good bye and I hope कि वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो अगर अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में अगर आपकी कोई राय है तो वो आप राय लिख सकते हैं। एंड चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks and we will meet again.